नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर रमेश जोशी आज आप लोगों को बताऊंगा कि माँ मदन मेलखानी की साधना किस तरीके से करें और उससे आपको क्या लाभ मिल सकता है। उसका मंत्र मैंने इसमें आपको दे ही दिया है। इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है, ओम हूँ मदन मेलखे नमः स्वाहा। इसकी विधि है, मंगलवार के दिन प्रातः उठकर सूर्योदय से पूर्व शौच इत्यादि की आवश्यक क्रियाओं से निश्चिंत हो जाएं और कुछ काल के लिए ईश्वर पर ध्यान करें। इससे अपने कार्य की पूर्ति के लिए प्रार्थना करें। जो भी आप कार्य चाहते हैं उसकी पूर्ति के लिए भगवान से प्रार्थना करें। इसके बाद मधु के वृक्ष के पेड़ के नीचे उपरोक्त मंत्र का जाप जाप करें। इस जाप को करने के पश्चात चौदह दिन तक यह प्रतिदिन आपको करना है इस मंत्र का जाप, और इस टोटल आपको एक लाख जप करने हैं। इसके पश्चात मेलखा देवी प्रसन्न होंगी और आपको एक अंजन देंगी, जिससे कि आप भूत और भविष्य के बारे में जान सकें, जान पाएंगे। और यह साधना करने के लिए आपको एक साधक की ज़रूरत है, जिसके सानिध्य में आप इस साधना को करेंगे, क्योंकि यह साधना इतनी आसान नहीं है कि आपने किया और आपने एक लाख जप करने की सोची और आपको एक लाख जप हो गए। इसके लिए प्रॉपर तरीके से आपको मधु के वृक्ष के नीचे बैठकर उपरोक्त मंत्रों का एक लाख बार जाप करना है, ताकि माँ मदन मेलखानी आप प्रसन्न हों और आपको आशीर्वाद दें, जिससे कि आप जो भी आप कार्य करना चाहते हैं अपने जीवन में, जिसकी पूर्ति के लिए आपने ये जप रखा है या साधना रखी है, उस साधना को प्राप्त करने के बाद आप अपने जीवन को किस तरीके से बेहतर बना सकते हैं, ये इस जप के ऊपर निर्भर करता है। क्योंकि जब आप जप करते हैं तो आपको पता चलता है कि आपका सीधे ऊपर वाले से कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, और उस जप के दौरान आप अपने ध्यान को अपने नित्य क्रियाओं से बिल्कुल अलग रखकर उस जप को करें, ताकि आप उसका लाभ ले सकें। धन्यवाद।